Hello dear student, आप सभी का हमारे YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे आज हम करने वाले हैं Genetics से म्यूटेशन से क्विज, ठीक है। तो यहाँ पे सारे क्वेश्चन म्यूटेशन के होने वाले हैं। ये ये क्विज हमने ऑलरेडी अपने Telegram group पे कर लिया है। तो अभी आप हमारे Telegram group पे नहीं ज्वाइन है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप नीट के लिए, CUET के लिए, Assistant Professor यानी किसी भी एग्जामिनेशन के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये ग्रुप आपके लिए बेहतर रहेगा। और देखिए हमारा कोर्स भी Botany का चलता है, MSc entrance for the Assistant Professor यानी कि SSB, MPPSC, UPHSC कोई भी हो आप ज्वाइन कर सकते हो। 185 प्लस से ज़्यादा स्टूडेंट ज्वाइन है। सीट का नंबर बहुत कम है इस बैच में, एडमिशन जल्द ही बैच हो जा, बंद हो जाएंगी 5-6 दिनों में, तो आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना। ओके, तो चलो अपने हम क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। आ, दिख रहा होगा ना आप सबको क्वेश्चन, मेरी बातें तो सुनाई दे ही रही होगी। ओके, तो पहला क्वेश्चन है, which of the following is incorrect with respect to mutation. Mutation आखिर में क्या होता है? Sudden heritable change, directional directionless change होता है जो कि म्यूटेशन कहलाता है। तो म्यूटेशन क्या होता है? सडन होता है, डिसकंटिन्यूअस होता है, ये कंटिन्यूअस नहीं होता है। देखो जर्माइनल सेल में जो है वो कंटिन्यूअस हो सकते हैं, लेकिन हमेशा जरूरी नहीं है कि जो आपका म्यूटेशन है वो कंटिन्यूअस ही हो। Change in chromosome and gene, ये सही है। Lead to variation in the DNA, ये भी सही है। देखो म्यूटेशन का सीधा सीधा मतलब आप ये जानो, यानी कि आपका डीएनए का ये क्या था, फ्रेगमेंट था, डीएनए में क्या थे, न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस थे, यानी कि वहां पे नाइट्रोजनस बेस थे, तो वही बेस पेयर में बेस पेयर के सीक्वेंस में चेंज हो जा रहा है, या तो वहां पे कोई डिलीट हो जा रहा है, या तो एड हो जा रहा है, या तो फ्रेमशिफ्ट म्यूटेशन हो जा रहा है। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा, बी वाला राइट आंसर होगा। Got it. चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Which of the following is the classical example of point mutation. तो पॉइंट म्यूटेशन में क्या होता है, क्लास कौन है इसका एग्जांपल, सिकल सेल एनीमिया है। यहाँ पे क्या होता है, जो कोड कर रहा होता है वैलिन को कोड, वो किस में बदल जाता है, ग्लूटामिक एसिड में बदल जाता है। ठीक है, देख लेना एक बार, ग्लूटामिक एसिड में ही बदला कि उल्टा है, <laughs> देख लेना ये आप। ठीक है, तो ये सिकल सेल एनीमिया में होता है। एक यहाँ पे क्या होता है, एक एक सिंगल म्यूटेशन होता है बेस में, जिसकी वजह से ये हो जाता है। फिनाइल कीटोन्यूरिया होता है, वहां पे फेनिल एलेनिन होता है, टायरोसिन में बदल रहा होता है, तो वहां पे भी म्यूटेशन हो जाता है, जिसकी वजह से ये हो जाता है। हीमोफीलिया is X linked recessive disorder है, और थैलेसेमिया जो है ये ट्रांसवर्जन म्यूटेशन का एग्जांपल है। थैलेसेमिया बीटा चेन हीमोग्लोबिन का नहीं बन पाता यहाँ पे। ठीक है, अगला चलते हैं। Which of the following is known as the removal of one or more bases from the nucleotide chain. तो किसकी बात कर रहा है, रिमूवल की बात कर रहा है यहाँ पे। तो रिमूवल का मतलब होता है डिलीशन, वहां से हटा देना। ठीक है, जैसे मान लो A B C D ई था, ठीक है, एक एक क्रोमोसोम पे। यहाँ पे क्या था? ए था, बी सी नहीं है, सीधे क्या है? डी है, ई है। तो जब इसका पेयरिंग होगा ना तो कैसे होगा? बी सी ऐसे लूप बना लेगा, ठीक है, लूपिंग देखने को मिलेगा। तो ये चीज है डिलीशन। इंसर्शन में एड कर देते हैं। ट्रांजिशन में क्या होता है? कोई भी प्यूरिन प्यूरिन से, यानी कि ए से जी जी हो सकता है या पायरिमिडिन पायरिमिडिन से। ट्रांसवर्जन में क्या होता है? प्यूरिन का बदलाव पायरिमिडिन से या पायरिमिडिन का बदलाव प्यूरिन से होता है। तो इसका राइट आंसर एक्चुअली में ये है। चलो आगे चलते हैं। What is the substitution of purine base with a pyrimidine base? अभी हमने बताया ना, अगर प्यूरिन का पायरिमिडिन से हो तो ये ट्रांसवर्जन म्यूटेशन है। क्या है? ट्रांसवर्जन है। अगर प्यूरिन का प्यूरिन से हो या पायरिमिडिन का पायरिमिडिन से तो वो ट्रांजिशन है। What is the translocation? देखो आपको हमने बताया था कि जब होमोलागस क्रोमोसोम के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में जब सेगमेंट की अदला बदली होती है, that is the crossing over. अगर in the pachytene sub stage of the meiosis first, but this segment translocation occur between the non homologous chromosome, then it is called as the translocation. कभी समझ गए? ट्रांसलोकेशन क्या होता है? नॉन होमोलागस क्रोमोसोम नाइन और ट्वेंटी टू के बीच में होता है, तो इससे क्या बनता है? फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम बनता है। क्या? फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम बनता है। तो ये बात आप याद कर लेंगे, क्या बनता है? फिलाडेल्फिया क्रोमोसोम बनता है, जिससे क्या होता है? मैलॉइड ल्यूकेमिया होता है। क्या होता है? ये एक तरह का कैंसर होता है। गॉट इट। तो shifting of a part of chromosome to the non homologous chromosome, तो ये डी वाला राइट आंसर होगा। Which of the following chemical mutagen affect only replicated DNA? हमने आपको बताया म्यूटाजेन क्या होते हैं, फिजिकल हो सकते हैं, केमिकल हो सकते हैं, बायोलॉजिकल हो सकते हैं। तो रिप्लिकेटिंग डीएनए में क्या होता है? देखो बेस एनालॉग होते हैं, ये एकदम न्यूक्लियोटाइड की तरह, डीएनए के न्यूक्लियोटाइड की तरह ये दिखते हैं। जहां पे न्यूक्लियोटाइड को ऐड करना हो होता है वहां से बेस एनालॉग उसको रिप्लेस कर देते, तो ये है। एक्रिडीन डाई क्या होते हैं भाई? वो क्या करा सकते हैं? वो आपके फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन करा सकते हैं, ये डी एमिनेशन करा सकते हैं, एल्काइलेटिंग एजेंट जो एल्काइलेशन करा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है पॉइंट म्यूटेशन इन्वॉल्व। तो पॉइंट म्यूटेशन की वजह से सिंगल बेस में चेंज होता है, या तो वहां से वो डिलीट हो सकता है या तो वहां पे एक नया एड हो सकता है। डुप्लीकेशन का क्या मतलब होता है? जैसे ए सी टी जी ऐसे थे तो ये फिर से टी जी लगातार ही आ जाए, टी जी का टी जी फिर से हो जाए, फिर से टी जी, तो ये डुप्लीकेशन कॉपी नंबर हो जाए। ट्रांजिशन टाइप का म्यूटेशन क्या होता है? जहां पे आपका, आपका क्या हो, यानी कि एडेनिन से ग्वानिन और थाइमिन से साइटो, यानी कि ट्रांजिशन में क्या है, प्यूरिन प्यूरिन से और पायरिमिडिन पायरिमिडिन से, यानी देखो ये दोनों क्या है, ये प्यूरिन से प्यूरिन हो रहा है और ये पायरिमिडिन से पायरिमिडिन हो रहा है, तो ये है ट्रांजिशन। चलो आगे चलते हैं। एक्सरे काज, तो x-ray is the physical mutagen. X-ray हो गया, गामा रेज हो गया, यूवी रेज हो गया, ठीक है, कॉस्मिक रेज हो गया, तो एक्सरे जो है आपका क्रोमोसोमल ब्रेक करवा सकता है। गॉट इट। तो ये फिजिकल म्यूटाजेन है एक्सरे, ठीक है। एक्सरे, एक्सरे की डिस्कवरी किसने की थी? रांटजन ने की थी।
ठीक, अगला, which of the following is not ionizing radiation. तो देखो आयनी, आयोनाइजिंग और नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन का मतलब क्या होता है? आयोनाइजिंग रेडिएशन का मतलब होता है जो वाटर को ब्रेक कर सके, वाटर को आयोनाइज करके वहाँ से ओ एच को फ्री करा के, ओ एच फ्री होगा जाके फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रे-, अ, ब्रेक करेगा, जिससे क्रोमोसोमल ब्रेक हो जाएगा। तो आयोनाइजिंग कौन कौन रहेगा? एक्सरे हो गया, कॉस्मिक रेज हो गया, अल्फा रेज, ये सब हो गया, ये सब आयोनाइजिंग हो सकती हैं, बट यूवी लाइट जो है वो नॉन, नॉन आयोनाइजिंग है, तो ये राइट आंसर होगा। समझ रहे हो चीज़ों को ना। A base substitution mutation in a gene sometime has no effect on the protein. तो देखो क्या कह रहा है कि एक बार बेस सब्स्टिट्यूशन म्यूटेशन हो रहा है लेकिन आपका नॉर्मल प्रोटीन ही बन रहा है, तो ऐसा क्यों हो, हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि some amino acid more than one codon, तो बबल हाइपोथेसिस यहाँ पे हो रहा है, यानी कि मान लो जैसे सी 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 है तो सी का यू बदल गया तो सी सी यू, यानी कि ये सेम अमीनो एसिड को कोड कर रहा है, यानी कि कैसा हो रहा है, ये साइलेंट म्यूटेशन हो रहा है ना, ठीक है, डीजेनरेसी वाला कॉन्सेप्ट। चलो, fragile X syndrome and Hutchinson disease are caused by, तो ये देखो क्या है आपके, कभी कभी होता है कि आपके डीएनए के जो फ्रैगमेंट होते हैं आपके बॉडी में, वहाँ पे क्या होता है, कुछ न्यूक्लियोटाइड टेंडम रिपीट्स मिलते हैं ना, तो क्या होते हैं ट्रिप, ट्रिपल, जैसे सी जी जी हो गया तो कई सारा सी जी जी 50 से 500 तक लेके अपने आप को ये सी जी जी सी जी जी सी जी जी, तो हंटिंगटन कोरिया डिजीज हो जाएगा। ऐसे इसमें भी सी ए जी I think होता है, तो ये सी ए जी सी ए जी बन जाए। देख लेना ये चीज़ कि कौन सा रिपीट होता है, वो मैंने आपको बताया भी था आज क्लास में। तो ये क्या होगा, एक्सपेंडिंग ट्रिपल ट्रिपलेट रिपीट होते हैं। Which of the following statement is not true about mutation, तो म्यूटेशन के लिए कौन सा ट्रू नहीं है, ठीक है। तो mutation can be caused by environmental factor such as radiation and chemical, ये बात सही है। Mutation can be pass down to offspring from their parents, ये भी बिल्कुल सही बात है। Mutation can be beneficial, harmful and neutral, ये भी सही बात है। ऑल म्यूटेशन आर विजिबल, ओ भाई ऑल म्यूटेशन विजिबल नहीं होता। देखो आपके बॉडी में क्या होता है, 98 टू 99% तक जो जीनोमिक कंस्टिट्यूएंट है वो सबका सेम ही होता है, और आपके बॉडी में बहुत सारा म्यूटेशन हो रहा होता है। कहाँ पे हो रहा होता है, इंट्रॉन वाले रीजन में, यानी कि नॉन कोडिंग वाले रीजन में, तो वो देखा नहीं जा सकता। तो राइट आंसर क्या है, राइट आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन चलते हैं। You are scientist studying the effect of new drug under development of cancer. Okay, cancer, cancer क्या होता है पता है, जब आपका बॉडी का सेल लगातार डिवाइड करते रहे, वो स्टॉप ना हो तो कैंसर बन जाता है। आपने एक ड्रग की डिस्कवरी की, आ, जो कि म्यूटेशन कराता है डीएनए के सेल पे। What are the possible implication of this finding that use of drug in human. तो ड्रग, इसका क्या है, एंड the drug may increase the risk of cancer in patient. तो यही चीज है, देखो क्या करा रहा है, you discover that drug cause mutation in the DNA of cell. एक ड्रग है जो म्यूटेशन करा दे रहा है, तो उसके वजह से क्या हो सकता है, अगर उससे म्यूटेशन हो रहा है तो ड्रग में increase the risk of cancer in patient who take it. अगर ये ड्रग म्यूटेशन डीएनए में करा रहा है तो इससे कैंसर हो सकता है।
डिक्रीज नहीं कराएगा। चलो आगे चलते हैं। स्पोर्ट्स टर्म किसके वेरिएशन के लिए कौन यूज़ किया था? स्पोर्ट्स टर्म वेरिएशन के लिए किसने यूज़ किया था? डार्विन ने यूज़ किया था, ठीक है। ह्यूगो ड्रिवीज ने ओइनोथेरा के ऊपर काम किया था अपना म्यूटेशन का। मुलर ने दिया था आपके साइटोजेनेटिक्स यानी एक्सरे, गामा रे, ये सब का यूज़ बताया था। मॉर्गन ने ड्रोसोफिला के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था, लिंकेज के बारे में बताया था। Mutagenic nature of X-ray and UV rays, तो इसके बारे में आपके मुलर ने बताया था, अभी हमने पीछे बताया ही, ठीक है। बीडल एंड टैटम ने न्यूरोस्पोरा क्रासा के ऊपर काम किया, न्यूरोस्पोरा क्रासा के ऊपर काम किया और क्या बताया? One gene one enzyme hypothesis, यानी कि एक जीन होता है एक एंजाइम को बनाता है। मैडम क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी के बारे में बताया था, केमिस्ट्री की है। हार्डी विनबर्ग ने क्या बताया था? पॉपुलेशन Genetics के बारे में बताया था। पॉपुले हम पढ़ेंगे अभी पॉपुलेशन Genetics, ठीक है। पॉपुलेशन Genetics यानी कि P plus Q का whole square is equal to P square plus Q square plus two P Q, इसके इक्वल टू वन भी होता है, ठीक है। तो ये चीज है। Non ionizing radiation commonly use for inducing mutation in organising organism are, तो नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन किसके द्वारा हो सकता है? वो हो सकता है, ठीक है, इन ऑर्गेनिज्म में क्या है? यूवी रेज है नॉन आयनाइजिंग। गामा रेज का देखो यूज़ किसके लिए किया जा गया था? म्यूटेशनल ब्रीडिंग के लिए, जो आपके स्वामीनाथन थे, maximum dwarf variety of wheat बनाए थे, इसके थ्रू ही बनाए थे। अगला क्वेश्चन है the best mutagen for micro organism. तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को म्यूटाजेन कौन है? तो वो यूवी लाइट है। आपने देखा होगा आरओ को, आरओ रिवर्स ऑस्मोसिस बोलते हैं इसको। इसमें क्या होता है? यूवी लाइट लगा रहता है। तो जब इसमें आप पानी भर देते हो, पानी छनता है ना, तो यूवी लाइट पनिया पे जाता है। तो क्या होता है, अगर यहाँ पे कोई भी बैक्टीरिया वैक्टीरिया रहेगा तो क्या होता है, 260 नैनोमीटर का यूवी लाइट क्या रहेगा, बैक्टीरिया के डीएनए को डैमेज कर देगा और बैक्टीरिया बेचारा मर जाएगा। 280 का क्या करेगा, बैक्टीरिया के प्रोटीन को मार डालेगा। तो ये म्यूटेशन हमारे लिए हेल्पफुल भी है कि हम बैक्टीरिया बैक्टीरिया से बच सकते हैं, ठीक है। Which of the following agent cause mutation through deamination, तो डी एमिनेशन कौन करा सकता है? तो वो है आपका एच एन ओ टू और यूवी लाइट है, ये डी एमिनेशन करा सकते हैं। टू अमीनोप्यूरिन भी हो सकता है, लेकिन ये ज्यादा करेक्ट है। चलो आगे चलते हैं। One of the following crop mutation study have been done. तो सबसे कौन सा क्रॉप था वो भाई? वीट के ऊपर, maximum dwarf variety of wheat. Father of green revolution कौन थे बताओ? इंडियन बताया ना आपको, स्वामीनाथन। तो गामा रेज का यूज करके किया गया था, हमने अभी बताया ही। हैप्लॉइड क्यों ज्यादा प्रेफरेबल है म्यूटेशन स्टडी के लिए? तो हैप्लॉइड में कोई भी देखो डोमिनेंट म्यूटेशन हो या रिसेसिव म्यूटेशन हो, जब वो क्या रहेगा, वो एफ टू में अपने आप को जाके एक्सप्रेस ही कर देगा, ठीक है, हैप्लॉइड में। तो ये चीज सही है।
अगला क्वेश्चन है type of gene mutation which involve replacement of purine with pyrimidine या पायरिमिडीन का प्यूरिन। तो प्यूरिन प्यूरिन से हो तो ट्रांसजिशन, लेकिन प्यूरिन पायरिमिडीन से हमने क्या बताया था, ट्रांसवर्जन। भैया ट्रांसडक्शन क्या होता है, transfer of genetic material, transfer of DNA from one bacterium to another bacterium with the help of bacteriophages called transduction and discovered by Zinder and Lederberg. ठीक है, translocation is the chromosomal exchange between the non homologous chromosome. Transcription is the phenomena is the of the formation of RNA from the DNA template. तो ये सब आप जानते हैं, सिंपल सिंपल डिफिनीशन है। एक सेगमेंट है डीएनए का, ये आपको न्यूक्लियोटाइड या बेस सीक्वेंस दिया गया। Which of the following sequence represent frame shift mutation. देखो आग गाग ऐसे पढ़ सकते हो ना, ए ए जी। देखो ए ए जी यहाँ पे भी है, जी ए जी, जी एस सी, सी ए ए, ये तो सेम सेम है, इसमें तो होगा नहीं। ये देखो ए जी ए जी ए, तो यहाँ पे देखो फ्रेम शिफ्ट हो गया ना, यहाँ पे जी ए जी आना था लेकिन ए जी ए आ गया, फिर ए सी पूरा बदल गया, इधर का देखो बदल गया ना, तो ये फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन। ये देखोगे ये भी सेम ही है लगभग, ठीक है, देखो मिला लो, ये भी सेम ही रहेगा, तो दो होगा फ्रेम शिफ्ट। अगला क्वेश्चन है कि ये दिया गया है, कह रहा है कि a cytosine base is inserted at the beginning, तो बिगिनिंग में साइटोसिन एड करा दिया गया, तो बिगिनिंग में साइटोसिन एड कराओगे तो क्या हो जाएगा, C A T G A T G A T G. अब तीन तीन करके पढ़ेगा, सी ए टी एक साथ आ जाएगा, जी ए टी एक साथ आ जाएगा, जी ए टी एक साथ, तो ये, ये जी बच जाएगा, तो ये वाला हो जाएगा, तीन तीन पढ़ता है ना भाई। Which of the mutagen cause frame shift mutation, तो देखो एक्रिडीन हो गया और प्रोफेलिन हो गया, तो ये सब क्या होते हैं आपके फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन करा सकते हैं जो डाई है। सिंपल क्वेश्चन है। Deamination of adenine and guanine by H N O two N and UV light, तो जब एडिनिन का होता है तो हाइपोजेंथिन बदलता है डीएमिनेशन से, और एच एन ओ टू का होता है, ग्वानिन का होता है तो क्या बनता है, जेंथिन बनता है। तो एडिनिन से हाइपोजेंथिन बनता है और ग्वानिन से जेंथिन बनता है। चलो आगे चलते हैं। The most striking example of frame shift mutation was found in the disease called. तो फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन का सबसे बढ़िया एग्जांपल ये नहीं है, थैलेसेमिया है। Lesch Nyhan syndrome is the X linked recessive disease, जहाँ पे क्या होता है किडनी में डिस्फंक्शन हो जाता है। कलर ब्लाइंडनेस जानते हो, एक्स लिंक्ड रिसेसिव ये भी है। तो ऐसे करके आपको पढ़ना है। क्राई do chat syndrome, देखो यहाँ पे कुछ चीजें, क्राई do chat syndrome कैसे होता है, जो फिफ्थ क्रोमोसोम होता है उसका शॉर्ट आर्म जो होता है तो उसका फा-, फाइव क्रोमोसोम का लास्ट हो जाता है, तो इसकी वजह से बिल्ली की तरह बच्चा रोता है। चलो कुछ चीजें पूछता हूँ ना, कमेंट सेक्शन में बता देना, क्वेश्चन लिया नहीं हूँ। आप बताओ डाउन सिंड्रोम कैसे होता है, ट्राइसोमी कहाँ पे होता है डाउन सिंड्रोम में?
ओके, और आपको बताना है, आपको बताना है पटाऊ सिंड्रोम कहाँ होता है, पटाऊ सिंड्रोम किसके क्रोमोसोम की वजह से होता है। और आपको बताना है एडवर्ड सिंड्रोम, कमेंट सेक्शन में लिख देना, ठीक है जी। चलो आगे चलते हैं। Which of the following is not heritable. देखो कोई भी म्यूटेशन हो जो जर्माइनल सेल में है वही होगा, सोमैटिक सेल का कभी भी इनहेरिट नहीं होता है भाई। अगला क्वेश्चन है, a pregnant woman who has done amniocentesis test. Amniocentesis में क्या होता है, कोरियोनिक विलाई सैम्पलिंग बोलते हैं इसे। एमनियोटिक फ्लूइड लेते हैं, वहाँ पे क्या होता है बच्चे के अ, ऐसा स्किन स्किन से क्रोमोसोम होता है, उसी को देख के बता देते हैं। तो क्या कहते हैं कि जब एमनियोसेंटेसिस कराया गया तो क्या हुआ, बेबी में एक एक्स्ट्रा बार बॉडी मिला। देखो अगर मेल हो तो मेल रहेगा तो कोई बार बॉडी नहीं रहेगा, फीमेल रहेगी तो एक बार बॉडी रहेगा, क्योंकि एक वन बार बॉडी। लेकिन इस बार कह रहा है एक एक्स्ट्रा, एक एक्स्ट्रा मतलब दो एक्स और एक वाई, तो ये क्या बनाता है, एक्स्ट्रा है तो एक यही एक्स्ट्रा है, तो क्या रहेगा, ये क्लिनीफिल्टर सिंड्रोम रहेगा ना। अब देखो एडवर्ड सिंड्रोम एटीन्थ पे होता है, यहाँ इस ये होता है ट्वेंटी वन पे, ठीक है। क्लिनीफिल्टर जो होता है एक एक्स बढ़ जाता है और पटाऊ होता है आपका थर्टीन्थ पे। तो ये सारा चीज़ आपको याद रखना है और ठीक है, ख़त्म हो गया, इधर तो बताने के लिए रखा गया था। तो देखो इस तरीके से हमने क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। ओके, तो बढ़िया से आप Genetics के पढ़ो और सीखो। और देखो यहाँ पे हमारा ना कहाँ गया, हम्म, ये कोर्स में अगर आना है तो कोर्स में आप सभी का वेलकम है। यहाँ पे लगभग पंद्रह नहीं बारह सीट होगा, आज भी तो ज्वाइन किया एक दो लोग, तो बारह बारह सीट है। तो मैं आपको बता देता हूँ, ज्वाइन करना है तो कर लीजिए। चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.